नमस्कार एंड welcome. देखिए, Stock मार्केट्स में एक संख्या जो आपको दिन रात सुनने को मिलती है और जिसको लोग बहुत गंभीरता से लेते हैं वो है FIIs और DIIs के बाइंग और सेलिंग के नंबर्स। तो देखिए, हर सवेरे आपको पता लगता है कि पिछले दिन FIIs ने कितने हज़ार करोड़ की खरीदारी की, कितने हज़ार करोड़ की बिकवाली फ्यूचर एंड ऑप्शंस में की, या DIIs ने कितनी खरीदारी की, कितनी बिकवाली की, और हम इन नंबर्स को बहुत ज़्यादा तरजीह देते हैं। अब जिन लोगों को पता नहीं है उनको मैं बताऊं कि FIIs मतलब होता है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, यानी कि जो विदेशी निवेशक इंडिया में काम कर रहे हैं उनको FIIs कहते हैं। DIIs हमारी अपनी घरेलू फंड्स हैं, जैसे कि म्यूचुअल फंड्स होते हैं, और हमारे यहाँ के जो घरेलू निवेशक, संस्थागत निवेशक हैं, उनको DIIs कहते हैं। तो इनकी कुल खरीदारी और बिकवाली के डेटा को लोग बहुत ज़रूरत से ज़्यादा तरजीह देते हैं, लेकिन मेरी माने तो ये संख्याएं कोरी बकवास हैं। देखिए, नंबर्स में कुछ खराब नहीं है, नंबर्स बिल्कुल ऑथेंटिक, सही और बिल्कुल प्रमाणिक होते हैं। नंबर्स पर कोई डिस्प्यूट नहीं है। ये नंबर्स एक्सचेंज जारी करती है, तो ये नंबर्स तो बिल्कुल सही हैं। परेशानी ये है कि ये नंबर्स पूरी कहानी नहीं कहते हैं। इन नंबर्स में बहुत कुछ छिपा हुआ होता है, इसलिए जो संख्या आपको सामने दिखती है वो संख्या FIIs की पूरी संख्या नहीं होती है। तो इसलिए अगर आप केवल FII का डेटा देख करके इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो आप बड़ी भारी गलती पर हैं। और इससे पहले कि आप भी कई इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स की तरह अपना पैसा गंवा बैठे, मेरा काम है कि आपको ये बताऊं कि ये डेटा अपने आप में पूर्ण नहीं होता है, विश्वसनीय नहीं होता है, और उसकी वजह भी इस वीडियो को मैं, मैं आपको आगे बताने जा रहा हूं। तो गौर से देखिएगा ये वीडियो, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा वो पहलू है FIIs और DIIs के डेटा का जो कि आम तौर पर लोगों से छिपा रहता है, जिसको हम नज़रअंदाज कर बैठते हैं और हम आधी अधूरी संख्या को देख करके एक राय बना लेते हैं जो कि अक्सर गलत होती है। देखिए, मेरे इतने लंबे अनुभव में मैंने कभी भी कोई एक ऐसा ट्रेडर नहीं देखा जो FIIs और DIIs के डेटा को देख करके हमेशा बाजार में पैसा कमा रहा हो। ये डेटा आपको मिसलीड करते हैं। एक बात और यहां पर इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि देखिए, FIIs और DIIs कोई एक संस्था नहीं है, कई तरह की संस्थाएं हैं, जिसमें कई बार ऐसा होता है कि FIIs मतलब फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, और इसमें शामिल हैं UBS, Goldman सैक्स जैसे बड़े नाम और बहुत छोटे नाम जिनका आपने कभी जिक्र भी नहीं सुना होगा।
तो देखिए, ऐसा होता है कि एक समय पर कुछ FII खरीद रहे होते हैं, कुछ FII बेच रहे होते हैं। तो ये जो FII की संख्या आपको मिलती है, इसमें हर प्रकार की FII शामिल होती है। तो ये समझना कि सभी FII खरीद रहे हैं, ये गलत है। दूसरी चीज जो कि सबसे महत्वपूर्ण है वो ये है जिसके बारे में हम दिन रात सुनते हैं लेकिन कभी हमने उस तरह से सोचा नहीं, और वो है SGXNifty. तो देखिए, आज शर्तिया बात है कि आपने भी SGXNifty का जिक्र सुना होगा। हर सवेरे सभी ट्रेडर्स SGXNifty की ओर देखते हैं कि वहां से संकेत क्या आ रहे हैं। देखिए, Singapore में बाजार 7 बजे खुल जाता है इंडियन समय पर, और उसके बाद वहां से क्यूज मिलते रहते हैं। तो Singapore में जो Nifty है वो ट्रेड हो रही होती है और उससे हम ये अनुमान लगाते हैं कि हमारा अपना बाजार कितने बड़े गैप के साथ आज खुल सकता है या कितना नीचे खुल सकता है। और अमूमन जहां पर SGXNifty trade कर रहा होता है लगभग वहीं पर हमारा Nifty भी खुलता है। लेकिन SGXNifty इस उद्देश्य के लिए नहीं बनाया गया है। SGXNifty जिस तरह हमारा Nifty एनएसई पर ट्रेड हो रहा है, बिल्कुल वैसे ही Singapore एक्सचेंज पर भी Nifty ट्रेड होता है। और ये SGXNifty जो आप सुन रहे हैं, ये Singapore में ट्रेड हो रहा Nifty है। अब ट्रेड कर कौन रहा है? यही संस्थाएं, यही FIIs जो जिनका डेटा मैं और आप दिन रात स्टडी करते रहते हैं, ये Singapore में भी Nifty को ट्रेड कर रहे हैं। तो मैं और आप तो केवल इंडिया पर फोकस्ड हैं, इंडिया के नंबर्स देख रहे हैं, और FIIs Singapore में भी ट्रेड कर रहे हैं।
तो देखिए, अगर आप किसी भी ट्रेडिंग दिन FII और DII के आंकड़े देखते हैं तो आपको पता लगता है कि उस पर्टिकुलर दिन में FIIs ने क्या खरीद फरोख्त की है, कितने रुपए की उन्होंने खरीदी की और कितने रुपए की बिकवाली की, नेट में उनकी खरीद हुई है या बिकवाली, इसका आंकड़ा आपको मिलता है। जैसे अभी जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये एनएसई की website है और ये 2 जुलाई की तारीख है और इसमें आप देखते हैं 2 जुलाई 2020 को लगभग 500 करोड़ रुपए का आ, माल FIIs ने कैश मार्केट में बेचा, जबकि DIIs ने उसी दिन 900 करोड़ रुपए का माल खरीदा। तो इससे ऐसा लगता है कि FIIs बेरिश हैं और DIIs बुलिश हैं। लेकिन जब आप इसमें F&O यानी कि फ्यूचर एंड ऑप्शंस की पोजीशन को भी साथ में जोड़ देते हैं तो तस्वीर बिल्कुल पलट जाती है। यानी कि इसी दिन अगर आप देखते हैं तो कैश मार्केट में जहां 500 करोड़ रुपए का माल FIIs ने बेचा, 1800 करोड़ रुपए का माल उन्होंने फ्यूचर्स में खरीदा, 1100 करोड़ रुपए का उन्होंने ऑप्शंस में भी इसी दिन खरीदा। तो अगर आप इसको इस तरह देखते हैं तो लगता है कि FIIs बहुत बुलिश हो गए हैं। आमतौर पर जितने भी एनालिसिस आप FII और DII data के देखते हैं वो केवल इन्हीं नंबर्स को लेकर के एक विचार बना लेते हैं। अगर FIIs बाई कर रही हैं तो वो बुलिश हो जाते हैं और FII सेल करती हैं तो वो लोग बेयरिश हो जाते हैं। अब देखिए, अगर बाजार इतना आसान होता समझना तो फिर क्या कहने थे।
अब देखिए, इस पूरी तस्वीर को क्या चीज़ भूल जाते हैं लोग जो वो नहीं समझते हैं और जिसको कोई भी नहीं देखता है, वो है SGXNifty। अब आपको देखिए SGXNifty की एक ही भूमिका पता है कि SGXNifty आपको सवेरे ये बताती है कि बाजार कहाँ खुलेगा। ऐसा नहीं है। देखिए SGXNifty में बड़ा कारोबार हो रहा है और हम देखते हैं SGXNifty की website, यानी कि एस जी एक्स जो कि Singapore की एक्सचेंज है, ये उसकी website है। और अगर आप इस पे जाते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर कितना बड़ा लॉट है Nifty का, तो आप देखते हैं कि दो डॉलर इंटू Nifty प्राइस, ये है कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू। हमारे यहाँ कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू Nifty की क्या है, 75 इंटू Nifty प्राइस। 75 का लॉट है, उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं Nifty की वैल्यू से। मान लीजिए Nifty 10,500 के आसपास चल रही है, तो हमारे यहाँ जो लॉट है वो लगभग साढ़े सात लाख रुपए के आसपास का होता है। जबकि SGXNifty है, इसका लॉट अगर आप देखें तो दो डॉलर इंटू Nifty प्राइस, मतलब दो डॉलर इंटू ten thousand five hundred, यानी कि लगभग इक्कीस हजार डॉलर का एक लॉट है और इक्कीस हजार डॉलर लगभग सोलह लाख रुपए होते हैं। तो एक कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू जहां हमारे यहाँ साढ़े सात लाख रुपए का एक कॉन्ट्रैक्ट है, आप देखते हैं कि SGXNifty पर ट्रेड होने वाला Nifty का कॉन्ट्रैक्ट सोलह लाख रुपए का है, यानी कि लगभग दोगुना बड़ा है। तो सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि वहां पर एक लॉट यहां के मुकाबले दुगना बड़ा है। अब आप देखिए कि कितना वॉल्यूम वहां होता है। तो SGXNifty का वॉल्यूम यानी कि ओपन इंटरेस्ट अगर आप देखते हैं तो देखिए ये जुलाई 2020 का Nifty का कॉन्ट्रैक्ट है और इसका ओपन इंटरेस्ट आप देखेंगे तो लगभग सवा दो लाख कॉन्ट्रैक्ट्स बने हुए हैं। हमारे यहाँ लगभग दो लाख के करीब या एक लाख साठ पैंसठ हज़ार कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और वहाँ पर अगर आप देखें कि सवा दो लाख कॉन्ट्रैक्ट्स SGXNifty में बने हुए हैं। अब इससे ये पता लगता है कि हमारे यहाँ से भी दोगुना वॉल्यूम SGXNifty पर हो रहा है और इतना बड़ा वॉल्यूम और इसमें किस तरह की पोजीशंस बनी हुई हैं इसको बिल्कुल भी हम अपनी कैलकुलेशन में नहीं ले रहे हैं। तो अगर आप FII DII का डेटा देखते हैं और उसमें SGXNifty पर किस तरह की पोजीशंस बनी है, इस बात को अगर आप नज़रअंदाज कर देते हैं तो आपका एनालिसिस कभी भी पूर्ण नहीं होगा। देखिए FIIs के लिए पूरी दुनिया एक है। FIIs का मन करे तो वो इंडिया में ट्रेड करते हैं, उनका मन करता है तो वो इंडियन फ्यूचर्स को Singapore में ट्रेड करते हैं। अब अगर मान लीजिए किसी FII ने एनएससी पर तो Nifty को बाय किया हुआ है, लेकिन उसी समय एसजीएक्स पर उससे भी बड़ी क्वांटिटी में Nifty को शॉर्ट किया हुआ है, तो आप और मैं तो यही समझ बैठेंगे कि उस FII ने लॉन्ग की पोजीशंस बनाई हैं, क्योंकि हम तो केवल Nifty का ही डेटा देख रहे हैं, यानी कि एनएससी का ही डेटा देखते हैं, एसजीएक्स के डेटा को नज़रअंदाज कर देते हैं और ये बड़ी भूल आमतौर पर एनालिस्ट करते हैं। तो इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि जब तक आप एसजीएक्स के डेटा को लेकर के नहीं चलेंगे, एनालिसिस कभी भी पूरा नहीं होगा।
तो देखा आपने कि FII केवल हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि Singapore में बैठ करके भी Nifty ट्रेड कर रहे हैं और छोटी मोटा कारोबार नहीं हो रहा है। दो लाख लॉट से भी ज़्यादा का ओपन इंटरेस्ट Singapore Nifty में बना हुआ है, तो इससे आपको अंदाज़ा होता है कि कितना बड़ा विशाल कारोबार वहां पर हो रहा है। और ये मत भूलिएगा कि Singapore Nifty का लॉट साइज हमारी अपनी Nifty के लॉट साइज से दोगुना बड़ा है, तो वहां पर यहां से डबल कारोबार हो रहा है। अब इस कारोबार को अगर आप अनदेखा कर देंगे, इसको ओवरलुक करके अगर आप एनालिसिस करेंगे तो आपका एनालिसिस कभी पुख्ता हो ही नहीं सकता। लेकिन यही सारे एनालिस्ट और डेटा रीडर्स कर रहे हैं। तो देखिए, मेरी आप सबको हिदायत यह है कि केवल जो सुनते हैं उस पर विश्वास मत कीजिए, खुद ठोक बजा करके अपना स्वयं का एनालिसिस कीजिए। और ये जो वीडियो सीरीज है इसका उद्देश्य भी ये है कि आपको सबल बनाने का प्रयास हम लोग करते हैं कि आप इस योग्य हो जाएं कि खुद अपना एनालिसिस कर पाएं और जो गलतियां सभी लोग करते हैं उन गलतियों से आप बच जाएं। तो देखिए, मैं अपने आसपास देखता हूं लोग FII और DII के डेटा को देख करके बहुत से ट्रेड्स कर बैठते हैं, गलतियां होती हैं, नुकसान होता है और फिर कहते हैं कि ज़रूर इसमें कुछ ना कुछ गलती रही होगी। तो गलती क्या है? SGXNifty के डेटा को इग्नोर करना एक बहुत बड़ी गलती है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आज आपको कुछ नया पता लगा होगा। इस वीडियो सीरीज में और ऐसी बहुत सी गलतियां और भ्रांतियां शेयर बाजार से जुड़ी हुई मैं आपके सामने उद्घाटित करूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि ऐसे बहुत से वीडियोस मैं आपके लिए लाने वाला हूं।